Hey guys, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल गूगल स्टडीज़ में। मैं हूं शुभम और आज मैं आप सबों के लिए एक अनोखा वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें मैं आप सबों को एक fake news के बारे में बताने वाला हूं, जो कि आप सभी स्टूडेंट के मन में अभी घूम रहा होगा चारों तरफ। आप सभी लोग अपने चारों तरफ इस न्यूज़ के बारे में ज़रूर ही सुन रहे होंगे। देखिए, आप सभी का जो एग्ज़ाम हुआ था मैट्रिक परीक्षा का 2022 में, उसमें जो है आप अपने आस पड़ोस में ज़रूर देख रहे होंगे न्यूज़ चैनलों में कि जो है वहाँ बात किया जा रहा है कि जो है एग्ज़ाम जो है 17 फरवरी का वो जो है रद्द होने वाला है। तो वहाँ पे बताया जा रहा है कि एग्ज़ाम जो है रद्द होने वाला है, लेकिन मैं आप सबों को बता दूँ कि जो है आप लोगों का एग्ज़ाम रद्द नहीं होगा किसी भी स्थिति में। ये सभी जो अपने जो है चैनल पे व्यू बढ़ाने के लिए या फिर जो है बस ऐसे ही fake news बना रहे हैं कि जैसे कि आप सभी देख पा रहे हैं, यहाँ पे भी एक न्यूज़ मैंने लिया है, तो उसमें भी लिखा हुआ क्या मैथ की परीक्षा रद्द हो गया या फिर 17 फरवरी की मैथ की परीक्षा होगी रद्द, या प्रथम पाली या द्वितीय पाली। ऐसा कोई भी आपको मैं बता दूं कि ऐसा कोई भी न्यूज़ अभी सरकारी चैनल के माध्यम से नहीं आया है या सरकारी वेबसाइट पर नहीं दिया गया है कि जो है टेंथ का जो कोई भी एग्ज़ाम जो है रद्द होगा। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि आप लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो है आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो रद्द नहीं होगा किसी भी स्थिति में। आप लोगों को इन सब न्यूज न्यूज़ों से डरना नहीं है कि जो है आप लोगों का एग्ज़ाम रद्द हो जाएगा या ये या वो। बाकी बात आप लोग अपना जो अभी टेंथ का एग्ज़ाम आप लोगों का ख़त्म हो गया होगा, तो आप लोग अभी आगे का अपना सोचे कि आगे क्या पढ़ाई करना है नहीं। बाकी बात जो है यहाँ पे आप लोगों को परीक्षा रद्द होने का जो है कोई टेंशन नहीं लेना है आप लोगों को। आप सभी देख पा रहे हैं जैसा कि मैंने अलग अलग थंबनेल लिया हुआ है, तो यहाँ पे जैसे दिया हुआ है Bihar Board ने किया मैट्रिक की परीक्षा को रद्द, या गणित का प्रश्न हुआ था आउट इसीलिए जो है रद्द कर दिया गया। ब्रेकिंग न्यूज करके जो है आप लोगों को सभी आसपास में देख रहे होंगे। यहाँ पे भी आगे हैं मैट्रिक परीक्षा 2022 की गणित विषय का जो है परीक्षा रद्द हो गया, अंतिम फैसला, ये सब। आगे मैं आप सबों को जो है एक सरकारी वेबसाइट पे ले जाना चाहता हूँ, जहाँ पे आप लोगों को दिखाया जाएगा कि मैं आप लोगों को पढ़ के बताऊंगा कि ऐसा कोई भी न्यूज़ अभी नहीं आया है। हे गाइस, तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं कि मैंने जो है एक वेबसाइट लिया है और यहाँ पे जो है आप सभी को मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि आप सभी का जो है एग्ज़ाम से जुड़ी अपडेट्स है यहाँ पे, वो मैं आपको देना चाह रहा हूँ कि जो है आप लोगों को जो प्रॉब्लम हो रही होगी इस न्यूज़ के लिए, तो वही यहाँ पे देखिए BSEB बड़ी खबर, मैट्रिक परीक्षा 2022 के लिए जो है गणित पेपर लीक का जो मामला आया था, तो वहाँ पे आप सभी को उसी के लिए जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। पेपर वायरल हुआ था गणित का जो है, तो क्या एग्ज़ाम रद्द होगी, ये यहाँ पे इस इसमें जो है इस चैनल में जानकारी दी हुई है, तो वही मैं आप सभी को बताना चाह रहा हूँ। तो चलिए आपको मैं पढ़ के सुना रहा हूँ। यहाँ पे जो है BSEB class tenth math paper leak matric दो exam 2022 क्वेश्चन हुआ था वायरल, क्या रद्द होगी परीक्षा, जानने के लिए पढ़े पूरी खबर। तो यहाँ पे जो है पूरी खबर आपको नीचे दिया हुआ है, तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी जानते हैं BSEB BSEB class tenth matric परीक्षा 2022। दोस्तों जैसा कि जैसा कि सभी को पता है कि 17 फरवरी 2022 से जो है 17 फरवरी 2022 से बिहार Bihar Board मैट्रिक परीक्षा हो रही थी, जिसका पहला दिन गणित का पेपर सोशल मीडिया के माध्यम से खबर निकल कर आ रही थी कि पहले गणित का पेपर लीक लीक हो गया था। पेपर कहां से और किस सेंटर से लीक हुआ था इसकी जांच की जा रही है और इतना तय है कि परीक्षा से पहले क्वेश्चन लीक हुआ था। मोतिहारी के एसडीएम ने इसको संज्ञान में लेते हुए इसकी जांच की आदेश दिए हैं। तो यहाँ पे जो है मोतिहारी एक जगह का नाम है, तो वहाँ पे भी पेपर लीक हुआ था। आगे आपका हालांकि जो है सत्रह सत्रह दो दो हज़ार बाईस को जो मैथ का क्वेश्चन व्हाट्सएप और टेलीग्राम और फेसबुक से वायरल हो रहा था, तो परीक्षा के पहले उसका मोतिहारी के एसडीएम ओरिजिनल पेपर के साथ मिलान किया तो कुछ प्रश्न का आंसर बिल्कुल सही पाया गया था। ऐसी स्थिति में कयास लगाया गया था कि मतलब कि इसमें जो है अनुमान लगाया गया था कि 17 फरवरी को Bihar Board परीक्षा का पहला दिन जो है गणित पेपर एग्जाम का क्या रद्द हो सकता है। तो आप सभी को यहाँ पे जो है यह स्पष्ट है कि आप लोग को मैं बता देना चाहता हूं कि BSEB Bihar exam school examination board यानी कि जो है BSEB बोर्ड के तरफ से जो है पेपर लीक का जो मामला है वो जो है स्पष्ट नहीं हो पाया अभी तक, यानी जो 17 फरवरी का मामला सामने आ रहा है तो उसका जो है अभी तक पुष्टि नहीं हो पा रही है। तो यहाँ पे आगे आपका अगर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा यह पुष्टि कर ली गई होती तो 17 फरवरी का जो गणित का पेपर लीक हुआ था तो उसका जो है उसका उसका प्रश्न सभी जगह वायरल था, तो ऐसी स्थिति में परीक्षा रद्द हो सकती है। फिलहाल जो है ऐसी कोई संभावना नहीं दिख रही है, तो इसलिए आप लोग अपनी तैयारी की अपनी परीक्षा की तैयारी में लगे रहे और अगर रद्द होता है तो तो रद्द होगा, इससे संबंधित जो है इन्फॉर्मेशन आपको मैं तुरंत बता दूंगा। तो यहाँ पे जो है आपका तो यहाँ पे जो है आपका अगर आप लोगों को इस तरह का कैसा भी खबर मिलता है फ्रेंड्स, तो आप लोगों को जो है टेंशन नहीं लेना है कि परीक्षा रद्द हो जाएगा या वैसा या रिजल्ट पेंडिंग हो जाएगा या कुछ भी। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों को जो है टेंशन नहीं लेना है कि आप लोगों का परीक्षा जो है रद्द होगा। परीक्षा जो टेंथ क्लास का हुआ है वो बिल्कुल भी रद्द नहीं होगा। मैं आप लोगों को आज मैं यही इन्फॉर्मेशन देने के लिए आया था, तो बहुत बहुत धन्यवाद।